आप देख रहे हैं प्रोग्राम दी इंटेवियो नाजरीन और आज हम बात करेंगे अपकमिंग बजिट के हवाले से और इस पर बात करने के लिए जो गेस्ट हैं जोने हमें स्टूडियो में जॉइन किया है वो हैं वसीम वोरा साथ ही इस फॉर्मर वाइस प्रेजिडेंट फपी सी सी इस सबसे पहले उन्हें प्रोग्राम में वेल्कम करेंगे स्लाम लेकुम सरें वाल कुछ पर ब्रोग्राम तुड़ेंक यू सर का एक हफदे से हम लोग बलके बज़ट पर बात करें उससे पहले से भी और डिफरेंट बिजिनस कम्यूनिटी के लोग आते हैं बि साइन्स देख रहे हैं क्योंकि इस गवर्मेंट का आखरी बजट होगा और चाटा बजट भी है यह बिसमिल्ला रहमाद रहीम देखें यह एक बजट की जो का जो प्रॉसेस है वो पाकिस्तान की इस वकट जीडीपी को अगर आप देखें तो थ्री हंडेड बिलियन डॉलर् और इसका जो डेट टू जीडीपी रिश्यो है इस वकट वह है सिक्स्टी पॉइंट सिक्स्टी वन पॉइंट सम सम्तिंग और यह जो के सिक्स्टी से उपर नहीं जाना सहिए इसका मतलब यह है कि डेट कुछ इंक्रीज हो गया हुआ है ऑल्दोर इट इस विदिन लिमिट दूसरी बात ही है कि पाकिस्तान का एक स्ट्रक्चरल फ्लॉव है और वो है फॉरन एक्सचेंज उफ इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट बिजनिस में जो डिफरेंस है जो गैप है देखिए इस वकट हमारी एक्सपोर्ट बीस बिलियन डॉलर की है अराउंड और 54 बिलियन से 55 बिलियन डॉलर शैद इस साल हो सकते है 60 बिलियन डॉलर टच कर जाए है इंपोर्ट का जो फिगर है तो यह सब चीजें एफेक्ट करती है ओवरॉल बजट को बिल्कुल जो बजट से हम एक्सपेक्ट करते हैं गॉर्मेंट से वो हर साल टैक्स रिलीफ टैक्स अमनेस्टी और इस साल भी यही कहा जा रहा है कि टैक्स रिलीफ दिया जाएगा तो आप समझते हैं कि हर बार की तरह यह सियासी वादे थाबित होंगे यहाँ फिर अवाम को खुश किया जा रहा है देखिए ऐस बिजनसमें हमें उसमें फोकस रहना पड़ता है हम सियासी बाते तो करते भी नहीं है और ना उसको देखते हैं इस वक्ट जो हमारे पॉइंट अ व्यू के मताबिक जो सिचुएशन इसमें चल रही है उसमें जो टैक्स एमनिस्टी गोर्मेंट ने अनाउंस क है वो एक अच्छा कदम है जे उससे इंकम टैक्स लॉज में इंकम टैक्स में कमी हुई है और फॉरण रेमिटन्स पाकिस्तान में आईगी जिससे एकॉनमी को बूस्ट मिलेगा लेकिन मेरा ये ख्याल है कि दो इंपॉर्टन्ट रिफॉर्म्स जो गोर्मेंट को करने चाह अन्प्रेसिडेंटिट लेवल्स का है हर स्टेज पर हम विथोल्डिंग टैक्स देते हैं मसलें फोन पर भी देते हैं और ये पानी जो पिया है उस पर भी हम देंगे और ये तो विथोल्डिंग टैक्स की रिफॉर्म्स स्पेशली ऐस अ कमर्षिल मैं मैं आगर अपना उसके ओपर income tax deduction हमारी हो जाती है पोर्ट पे उसका उसमें major deforms की ज़रत है क्योंकि वो जो हमारी deduction होती है वो customs level पे वहां बहुत से ऐसे laws हैं जो enforce करते वक्त officials को एक discretionary powers भी हैं लहाजा यह laws जिसमें आप हमें force करते हैं कि यह tax आप दे दें और वो बाद में adjustable भी नहीं होता उसको वो reforms होने चाहिए ठीक है अचा साय आप से यहां पर यह भी जानना चाहूंगे कि government जो इतना जोर देरी होती है taxes पे और फाइलर होने पे हमारे मुलक में फाइलर होने के advantage क्या है कुछ भी तो advantage नहीं है सबका फर्ज है जी और इस वाकि जो tax to GDP ratio है पकिस्तान में lowest है और tax to GDP ratio is in single digit of below 10% है वो बाद दवाद गौर्वर्मेंट क्लेम करती है कि हमने 11% कर लिया है और अगर ऐसा हो गया है तो that's good लेकिन tax to GDP ratio से का अभी बहुत बड़ा gap है अगर आप दुनिया के दूसरे मुमालिक क्या बलके हमारे आस पास के country जो है जो हमारे neighboring countries हैं वहाँ 16% तक tax to GDP ratio पहुँच चुका है तो यह government के उन इदारों की indeficiency है कि सिर्फ उन टैक्सपेर्स को यह पकड़ा जाता है जो already जिनकी गर्दन आपके हाथ में है हम तो basically वह taxpayers जो आपके control में नहीं है जिसको आप detect नहीं कर सकते या आप करना नहीं चाहते हम वह major flaw है जो government को immediately करना होगा इससे cost of doing business जो हमारा बहुत बढ़ चुका है और जिसकी वज़ा से हम दुनिया की marketों में in competitive हो गए है हमारे products हमारी exports लेहाजा जब तक आप इसको एक taxpayer को relief अभी जो आपने income tax में की जिए relief figures जो दिये हैं लेकिन यह importers और exporters को effect नहीं करतें मुझे तो वो tax relief आप दें जो आप मुझे कस्टम में मेरा मुझसे आप deduct कर लेते हैं जो withholding taxes आप ले लेते हैं और unless rental आप वो करें नहीं करते तो वो हम मेरी cost हम सब की cost businessman की cost of doing business कम नहीं होगी बिल्कुल और सर आप देखी रहे हैं कि लोग यहाँ पे investment भी नहीं कर रहे हैं banks में वैसी लोगों ने पैसा रखवाना चोड़ दी अभी मैंने आपको उसकी एक वज़ा भी बताई and secondly you can see के फिर foreign investments की यहाँ पर बात आ जाती है कि हम अपने लोगों को यहाँ पर investment करने पर किस तरह से मजबूर करें जब कोई incentives ही नहीं है किसी किसम के देखिए आपने अ फाइलर बने जी लेकिन ऐसा लगता है कि वो पॉइंट सिक्स परसंट दे के वो खुश हैं नॉन फाइलर और रादर दन बिकामिंग अ फाइलर अ फाइलर तार इस ट्रू ठीक है सर आप से यह भी जानना चाहूंगी कि यहाँ पे मैं एक रिपोर्ट पड़ी थी जिसमें आलमी एदारे ब्लूमबर्ग के मताबिक पाकिस्तान का रवा साल दो हजार सत्रा से दो हजार अठारा का जो जी टीपी ग्रोथ रेट है वो इसमें फाइफ पॉइंट सेवन परसंट रहने का इमकान है जबके इस साल जी टीपी टागिट सिक्स परसंट रखा गया था तो आपके ख्याल में क्या इस साल भी मौशी टागिट्स अचीव नहीं कर सकेगा पाकिस्तान फाइफ पॉइंट सेवन परसंट अगर इनका टार्गिट है और ब्लूमबर्ग के मताबिक यह अचीव हो जाएगा तो यह अची परफॉर्मस है ठीक है और इसको आप हम इसको भी नहीं थी तो अगर आज हम सिक्स परसंट के नजदीक पहुँच गया है तो यह हमारी यह कामयाभी है और जिसमें प्राइवेट सेक्टर को मुबारक बाद देनी चाहिए गौर्वर्मेंट को हमें सपोर्ट करना चाहिए कि प्राइवेट सेक्टर ने मुल्क में यह एक इनकलाब बर्पा किया था यह तो प्राइवेट सेक्टर की वैसे हुआ है नहीं सर एक और रिपोर्ट के मताबिक महंगाई की शरा कंट्रोल में और आप जानते हैं स्टेट बैंक की रिपोर्ट है तो क्या कॉमेंट करेंगे इस पर इस स्टेटमेंट को आप किस तरह से दे इस जो अपनी ग्रोसरीज को खरीगती हैं और वो उसको देखती है कि क्या पूजिशन है वो मेरा खाल है कि उनके पॉइंट अभी से देखना होगा अधर वाइस अगर ओवरॉल आप गॉर्मेंट के फिगर्स देखे तो उस लिया से तो लगता है कि वाकी कंट्रोल में ठी अगर आपने एमनेस्टी देनी है तो सिर्फ ये इंकम टेक्स में कुछ कमी करके उससे सिक इंडस्ट्री आपकी बाल नहीं होगी इसवगे जो मेजर रेवलुशनरी स्टेप जो गॉर्मेंट को उठाना चाहिए वो पाकिस्तान में लाखों फैक्ट्रियां बंद पड़ी ह बलकुल जो अभी हम जिकर कर रहे थे और उन फैक्ट्रियों के लाखों लोग जो जौबलेस हो चुके हैं वो फैक्ट्री ओनर जो समॉल स्केल का जो मीडियम कलास फैक्ट्री ओनर था वो गॉर्मेंट के बलैक लॉज की वजह से और वो लॉज क्या है रो मुखिलिफ इंडिस्ट्रियल स्टेट्स में एक वहाँ की जमीनों की ओपर वहां के जो लोग जो बिरोक्रेट्स हैं वो उसके ओपर इस तरह बैठे में नatan रही हैर उन जमीनों की चार्जिज जो वो नहीं इनक्रीस कर दी हैं और इंडस्ट्री उससे बहुत ज़्यदा परिशान है तो अगर आपने कोई रिफॉर्म लाने है वो मेजर रिफॉर्म यह होगा कि इंडस्ट्रिल एमनेस्ट्री दी जाए सिक इंडस्ट्री के जितने भी चार्जिस हैं उस सब आप वेव करें और फिर देखें कि आपकी जो लेवल ऑफ ग्रोथ है वो कहां पहुंचती है पाकिस्तान में सिक्स परसंट ग्रोथ अचीव करना तो एक नॉर्मल सी बात है अगर आप थोड़ी से मजीद डिस्प्लिन अपने अधारों को कर लें तो ये आठ परसंट तक भी पाकिस्तान की ग्रोथ में इजाफा हो सकता है और कोई बड़ी बात नहीं ठीक है अज़र से अमनेस्टी स्कीम की बात हो रही थी तो मैं आप से ये भी जाना चाहूंगी ये बेहतरीन टैक्स रिफॉर्म के एक मिसाल है अभी जो टैक्स रिफॉर्म किया गया है वो बिजनिस कम्यूटी के इंट्रेस्ट में है और बिजनिस कम्यूटी ने इसको सपोर्ट किया ठीक है सेर रीसन इंवेस्मेंट सेनेरियों के हवाले से भी मैं आपसे बात करना चाहूंगी कि इसे आप पाकिस्तान में किस तरह से देखते हैं ठीक है इंवेस्टमेंट का जैसे मैंने आपको का कि जब आप सिक इंडस्ट्री को बहाल नहीं करेंगे तो इंडस्टमेंट रिवाइव नहीं हो सकती और जो एक्जिस्टिंग सिक इंडस्ट्री है उसको रिवाइव करने के लिए आपको उसमें एक एमनेस्टी देनी होगी और उनके जितने भी गह जरूरी उनके ओपर चार्जिस लगाएगे हैं, बैंक इंट्रेस्ट अगर किसी इंट्रेस्ट्री के ओपर हो गया है और वो बंद हो गई है, या अगर वो आपने उसके ओपर कोई जमीन के किराये लगाई में है, जैसे के पोर्ट कासिम के ओपर ये बहुत सिलसला चल रहा है, जहाँ पर सेक्रो इंट्रेस्ट्री इस वज़े से बंद हो गई हैं, या वो प्रोजेक्ट्स ऑन स्ट्रीम नहीं आ सकें. तो सर, ऐसे क्या एक्दमात लेने चाहिए हैं जिससे आप समझते हैं कि इसमें बहतरी लाई जा सकती है? देखे, इसमें एक सिक इंडस्ट्रियल रिवाईवल कमिशन बनना चाहिए है. ठीक है सर. और वो कमिशन प्राइवेट सेक्टर के किसी ऐसे इमानदार शक्स को उसका चीफ बनाएं, गौर्मेंट के जो इस वकद मौजूदा बिरोक्राइट्स हैं, उनके बसकी बात नहीं है. सिक इंडस्ट्रियल रिवाईवल कमिशन और उसमें एक टार्गेट ने कि जितनी भी सिक इंडस्ट्रीज हैं, वो इमिजेटली प्रोड़क्शन में आ जाएं और वो आ सकती हैं, यहां पर यह कोई इतनी मुश्किल काम नहीं है. सहर मोन एक ब्रेक हैं यहां को सुल्णाती प्राण है सब्सक्राद कहते हैं, ने बसक्राद बीशेटली को जाए लगल शाइट्सकरल शोड़क के दीश कता है. है वो है वसीम वोरा साथ ही इस फॉर्मर वाइस प्रेजिडेंट एफ पी सी सी आए वसीम साब रुपी डी वैलिएशन के हवाले से भी बात करना चाहूंगे आप जानते हैं हाथ से पान दस साल पहले डॉलर के रेट्स क्या थे अब क्या है और आने वाले वक्त में क्या तो बजट पर कितना फर्क पड़ेगा इस से एक एक ऐसा स्टेप होता है जो के नॉर्मल हालात में गौर्मेंट्स आवाइड करती है लेने के लेकिन वह एक मजबूरी होती है और एकॉनमी जिस डिरेक्शन पर मूव हो रही होती है यह एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लि कम करने के लिए की जाती है अगर आप पाकिस्तान की इस वकिट फिगर्स देखें जो मार्च की फिगर्स हैं इसमें 24% एक्सपोर्ट बढ़ी है पाकिस्तान मार्च 2018 में ऐस कमपेर टू लास्ट यर उसकी रीजन क्या है कि एक सो सोलह रॉपया का एक सो पंदल रॉपया का दॉलर यह एक्सपोर्ट के लिए अट्रेक्टिव हो गया हुआ ठीक है अचा सर एक और मैं इदर रेपोर्ट पढ़ी था एक तो यह वफाकी वजीर हारून अख्तर साब का बजट में कोई नए टैक्स नहीं होगा टैक्स कम करेंगे लिकिन इदर बिजनिस फ्रेंडली बजट और अवाम दोस बजट और यह सब चीज़ें तो मैं चाहूंगे कि आप इस पर भी थोड़ी रौशनी डालें बिजनिस फ्रेंडली बजट तो करना ही पड़ता है क्योंकि बिजनिस कम्यूनिटी पाकिस्तान की एकॉनमी को चला रही है और कोई भी गोर्वर्मेंट एंटी बिजनिस बजट तो लाने का तसवर भी नहीं कर सकते हैं कि बिजनिस कम्यूनिटी के मसाइल पर तवज़ा नहीं दी जा रही है और यह सब चीज़ें देखिए वो मसाइल अपनी जगा और वो मसाइल हैं जिस तरह मैंने भी आप से का इंडस्ट्रिल एमनेस्टी के जी या विठोल्डिंग टेक्स में रिफॉर्म्स के यह मसाइल हैं और यह बड़े इंपॉर्टन मसाइल हैं अक्सर हमने देखा आप चानते भी हैं कि जब बज़ेट आता है तो अक्सर बिजनस कम्यूनिटी की तरफ से जो है वो रिकमेंडेशन भी जा रही होती है लेकिन यह कंप्लेंस भी आती हैं कि उन्हें तो देखा भी नहीं जाता एक नजर पढ़ा भी नहीं जाता और कितना इंप्लेमेंटेशन होता है उस पर यह बात ठीक है कि उसको हमारी जो सजेशन्स हैं वो एक मनोवान तो कभी भी नहीं हुई और होना यह चाहिए कि बज़ेट बनाने से पहले अगर हमारे कुछ मामलात को सीरिसली देख लिया जाए तो यह कंप्लेंस बाद में ना की जाए ठीक है तो सार अक्सर यह भी का जाता है कि बिना कि भीज़ा जाता है और अगर उस पर इंप्लेमेंटेशन नी होता तो फिर बाद में इस पर आवास क्यों आः जाते है क्यों खामोश हो जाते हैं? खामोश तो कुई नहीं होता हम लोग अपनी रिकमेंडेशन बीचते रहते हैं और उसके फेडरेशन की तरफ से मुख़रिफ चेंबर्स की तरफ से मश्वरे हम अपने देते रहते हैं. जाहरे है, गौर्रमेंट के कंस्ट्रेंट्स ऐसे हैं, जो कि ऐसे लगता है कि वो एफबी आर के जो भी कवानीन है उसको इंप्लिमेंट करने के लिए उनके आएक बिरोक्राटिक सेट अप ऐसा है कि जिसमें से वो बाहर नहीं निकल सकते होना तो यह चाहिए कि जो इशूस चल रहे हैं जिन इशूस के उपर बिजनस कम्मिटी को सीरि बारा परसंट है जो के बहुत हाई लेवल के उपर है और हमने कई दवा का रिकमेंट किया है कि इसको आप लो लेवल पे लेकि आएं तो एट लीस्ट इस साल अगर इसको बारा परसंट कर दिया जाए तो एकॉनमी में एक बूस्ट आ जाएगा और यही अगर आप अपना जो पॉर्टफोलियो है गॉर्मेंट अपनी टैक्स का टैक्स कलेक्शन का पॉर्टफोलियो बढ़ा दे उन लोगों के पास जाए जो टैक्स नहीं देते हैं तो यह बेनिफिट हमें हो सकता है क्योंकि हम अलड़ी नेट में हैं आपने बताया बलके मार्च के महीने का दोजार अठारा का भी हम जिकर कर रहे थे तो एक्सपोर्टर्स की तरफ से यह कहा जा रहा है कि पहले टू परसिट रीबेट मिल रहा था अब वो भी मिलना बंद हो गया ता आप समझते हैं इससे फरक आ रहा है और कितना फरक आ रह एक्शुली देखा जाए तो जो रिफंड्स हैं वो उन टाइम नहीं मिल रहा है और जिसकी वज़ा से एक्सपोर्टर एक बहुत मुश्किल में है क्योंकि वो जब एक्सपोर्ट करता है तो वो अपने उस रिफंड वैल्यू को डिड़क्ट करके अपनी प्राइस कोट करत करती तो वो फिर लॉस में चला जाता है उसका वर्किंग कैपिटल स्टक अप हो जाता है और उसने फिर मजीद जो अपनी आमदिनी को बढ़ाना है या अपने एम्प्लॉयमेंट उसने करनी है या उसने नई मशीने खरीदनी है या उसने जो भी मॉडनाइजेशन करनी है या उसने ब्रैंडिंग करनी है दुनिया में वो उसके लिए मुम्किन फिर नहीं रहता एक्सपोर्ट में जब तक हम ब्रैंडिंग नहीं करेंगे एक आप एक पर्टिकुलर ब्रैंड अगर खरीती हैं और वो ब्रैंड अगर आपको ना मिले तो आपको आपने लाइने सपोर्ट में भी ब्रैंडिंग करें उस ब्रैंडिंग की सपोर्ट में हमें हमारे डिफंड्स और हमारे जो इशूज एंगे उसको क्लियर किया जाए ऑन टाइम थीज़ोपमेंट फंश्ट के हाले से भी बात करना चाहूंगी कि भी नीद टू वॉर्क ऑन infrastructure development और development funds के लिए जो बजट रखा जाता है उसे आप देखते हैं कि कितना उस पर अमल किया जा रहा है क्योंकि अक्सर जो बजट रखा जाता है वो तीन से चार महीने में चीज़े सामने आ ही जाती है तो यहां पर development funds जो रखे जाते हैं उस development के हवाले से क्या हो रहा है देखि percent भी अपने PSDP को इन्वेस्ट नहीं कर पा रहे होते तो जिसकी वज़े से मुझे अंदूने सिंज जाने का मौका मिला और वहां पर गुर्बत का आलम है अगर हम वहां भी industry को promote करें और वहां के roads और बिजली और पानी और गैस वहां के industrial areas को provide की जाएं तो वहां employment बढ़ सक सकती है उस market में एक वहां के लोगों की जो consumer spending है वो बढ़ सकती है तो as a businessman industrialist हमें तो consumer spending के ओपर ज्यादा focus हम करते हैं हम देखते हैं कि लोगों के पास पैसा खरच करने के लिए क्या जराएं हैं तो कराची से बाहर जब हम निकलते हैं तो ऐसे लगता है कि सिंद में बिल्क पर जो कुछ हम produce करते हैं यहां इंपोर्ट करते हैं वो पिर हमको पंजाब में ही भीजना पड़ता है ठीक सर अभी IMF की तरफ से भी कुछ दिन पहले statement रही के पैट्रॉल की कीमतों में भी इजाफा होगा डॉलर की कीमतों में भी इजाफा होगा और देखने में भी आया तो क्या कहेंगे इस हवाले से इस पर क्या रद्यामल होना चाहिए पैट्रॉल की कीमते दुनिया में बढ़ रही हैं जो क्रूड ऑईल की कीमते वो किसी एक गौर्वर्मेंट के कंट्रोल में नहीं हो सकती हैं वो उपक उसकी प्राइस अप डाउन करता रहता है और उपक उनके अपने वर्लवाइट टार्गेट्स होते हैं यह बात ठीक है कि हमारे हैं जो पेट्रोल के ओपर टैक्स बहुत ज्यादा है और उस टैक्स में जितनी जल्दी कमी काबू पा ले वो हमें पेट्रोल भी सस्ता हो सकता है सर बजट से लोगों की आप जानते हैं यही उमी उमीदे हैं कि वो चाहते हैं कि कमाडिटी की प्राइस में रिलीफ मिले और लोगों के जो में इशू है वो है बिजली और गैस जो यह कहते हैं कि आने वाले कुछ वक्तों में हमने काफी बहतरी देखी है तो आप समझते हैं कि यह बात ठीक है क्योंकि अब जब गर्मी रहते हैं कि हमने खतम कर दिया है यह सड्डनली फिर शूरू हो गया है अब अख़वारों में हम पढ़ रहा हैं जो के एक नेगेटिव जाता है आपके लेकिन वह लेबल जो हमने देखा था दूवजार तेरह में या दूवजार उससे पहले वह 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 अब शायद ऐसा नहीं है अगर गई है तो आदे गंटे यह गंटे के लिए गई है तो वह फाइनली कबर तो हो जाती है लेकिन हमारे में इशू जो है वह प्राइस है बिजली बहुत महंगी है बेसिकली जी और वह आम आदमी की दस्तरस से बाहर है जो इशू हमारा है वह बिजली की चोरी है कराची में 40% लाइन लॉसेज हैं यह दो इशू है में बिजली के हवाले से ठीक है बिलकुल सही कह रहे हैं सर आप महंगाई की बात हो रही है तो मैं सैलरीड लोगों के हवाले से भी यहां पर बात करना चाहूंगी जिनका आप जानते हैं कि इंक्रिमे को एंड्स मीट करने के लिए एक डिफिकल्टी होती है तो मैं यह मुश्वरत दूँगा कि उन सैलरीड परसन्स के जो अपने एंड्स को मीट नहीं कर सक रहे वो बिजनिस शूरू कर दें ठीक ऐसा है मैं आखली मेसेज देना चाहूंगी आपका देखिए हमारे जो रिसूर्सिस हैं वो बेताशा हैं जै और गौर्वर्मेंट को उन सेक्टर्स में फोकस करना चाहिए जहां पर हमें बहुत तेजी से मुल्क तरकी कर सकता है मसलें यह के टूरिजम राइट अगर आप हमारे कोस्ट कोस्टल बेल्ट देखें खुब्सूरत बीचिज हैं हमारे पास हमारे पास संशाइन है इस वकट अभी भी अगर आप रूस अमरीका कैनेडा में देखें तो वहां अभी भी बर्फ जमी वी है वो लोग ऐसे साइट कि में लाकों की तदाद में फ्लाइट लेके पहुंचते हैं जहां पर उनको संशाइन मिले और हम अपनी संशाइन को कहीं इस्तमाल नहीं कर रहे हैं सर आखर में और बैसील पुछने कि अगर आप सबसे पहले एफिजिदि बजट पेश करता जिसमें लोगों को मिले हुप अ कर दो आप इंडसिरिल ऐमनेस्टी देंगे ठीक है ठीक है वसीम वर्ण साथ बहुत शुक्री आपके वक्त का आज नाजरीन आप लोगों से मुलाकात होगी कल फिर एक नए मौज़ू के साथ तब तक के लिए मुझे मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त अपना बहुत ख्याल रखेगा खुदा हाफिस